आखों को ताज़ी मिलती है उत्राखंड की हर्याली और हरे भरे पहाडों को देख कर गुनगुनाती शीतल हवाएं कल-कल करती यहां की बल खाती नगी उचे-उचे पहाड और जहां तक नजर जाए किवल हर्याली ही हर्याली ऐसा है उत्राखंड यहां गर्व से सीना ताने खड़े पहाडों की मुस्कुराती चोटियां किसी का भी मन मोह लेती है ऐसे में अटखेलिया करते बादल दूर तक जहां भी नजर जाती है किवल कुद्रत के खुबसूरती नजर आती है वैसे तो देखने में हर पहाड एक जैसे नजर आते हैं लेकिन पहाड की अपनी एक अलग पहचान होती है उत्राखंड के गड़वाल की खुबसूरती वैसी ही दुनिया भर में मशूर है अगर कुद्रत के अंचुए पहलूं को जानना और समझना हो तो वो जगा उत्राखंड है जहां कुद्रत को उसके अंचुए रूप में देखा जा सकता है चारों तरफ घने जंगलों से घेरे पहाड ऐसे में शाम को जंगल के बीच बैठ कर कोई भी कुद्रत से बातें कर सकता है पेड के पत्तों से जब हवा टकराती है तो मानुस संगीत के स्वरलहरी वातावरन में गूँजने लगती है रोजाना की टेंशन और प्रदूशन से कुछ देनों के लिए राहत की दर्कार हो तो उत्राखंड के खुबसूरत वादियों का दीदार जरूर करें दूर तक फैले पहाड, ताजी हवा, डूपते सूरज का नजारा, रात के समय खुले आकाश में चमचमाते तारें और सुबह पत्तों पर गिरी ओस की बूंदे ये सब मिलकर आपके लिए कभी ही न भूलने वाला भूपल हो सकता है उत्रखंड के सफर के दौरान कई बार तो पहाडों का सीना चीर कर बनाई गई सड़क का नजारा भी बेहद मनमुहक होता है सफर में छोटे बड़े देवदार के पेड़ों के बीच छोटे छोटे पहाड गुमाओदार रास्ते जहां तक नजर जाए वहां तक हरा भरा रास्ता ही नजर आता है